बिक बॉस सीजन 11 कंटेस्टेंट बंदगी काल रहा वैसे तो शो से बाहर हो चुकी है अलिमिनेशन हो चुका है लेकिन कुछ टाइम पहले शो में अपने बॉइफ्रेंड पुनिश से मिली और उसके बाद काफी खुश नज़र आई लेकिन हाल ही में एक अंटिव्यू में उ एक लंबा टाइम बिक बॉस सीजन 11 के घर में बिताने के बाद बंदगी काल रहा फिलाल घर से बाहर है पर हाल ही में एक एंटिव्यू में बंदगी काल रहा ने ये बताया कि आखिर उनके पेरेंस क्या सोचते हैं उनके और पुनिश के रिलेशन का फ्यूचर क्या है ये किस तरह का बंदा है पुनिश कैसा इंसान है और जहां तक मेरे ममी पापा की पसंद की बात है तो पुनिश की कुछ चीजों को बहुत पसंद करते हैं वहीं पर पुनिश की कुछ आदते हैं कुछ चीजें उन्हें बिल्कुल अच्छी नहीं लगती पर सबसे बड़ी बात यह है कि मैं जितना पुनिश को जानती हूँ जिस तरीके से मैं जानती हूँ फिलाल मेरे मम्मी पापा उन्हें नहीं जानते हैं क्योंकि वो उसे केवल टीवी पर 40 मिनिट के लिए देखते हैं तो साहिर सी बात है कि इतने में वो लोग भे डिसाइड नहीं कर सकते कि आखिर पुनिश कैसा बंदा है उनकी बेटी बंदगी के लिए इतना ही नहीं बंदगी ने ये कहा कि फिलाल तो वो जब घर से बाहर आए मेरे परिवार से मिले तब एक दूसरे को सब जानेंगे और रिलेशन का फ्यूचर डिसाइड हो पाएगा लेकिन जब बंदगी से पूछा हुआ है याद कि मैं पुनिश की मम्मी से भी मिली और वो एक स्वीठार्ट है तो इस तरीके से पुनिश और बंदगी का रिलेशन बिग बॉस के घर के बाहर भी कहीं न कहीं एक मोड ले सकता है इसके इंडिकेशन दे दिये हैं बंदगी कालरा ने फिलाल तो बंदगी चा अनल फिल्मी बीट को